नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं आपके साथ अंकिता। आखिरकार वही हुआ जो Pakistan को मंजूर नहीं था, जो Pakistan बिल्कुल भी नहीं चाह रहा था। अब देखिए, बारिश खलर डाल देती है, आयरलैंड और अमेरिका के बीच में मैच नहीं होता है, मैच रद्द कर दिया जाता है और सीधा सबसे ज्यादा असर जो है वो Pakistan पर पड़ता है। Pakistan की टीम जो है वो Super-8 की रेस से बाहर हो चुकी है और अमेरिका की टीम जो है वो क्वालिफाई Super-8 के लिए कर चुका है। T20 World Cup के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि डेब्यू टीम करने वाली जो है वो Super-8 के लिए क्वालिफाई कर पाई है। अगर बात करें यहाँ पर अमेरिका की टीम की, तो अमेरिका की टीम अच्छी बल्लेबाजी, अच्छी गेंदबाजी करता नजर आया। साथ ही साथ यहाँ पर अगर बात करें Pakistan की टीम की, तो Pakistan की टीम जो है वो स्टार्टिंग से ही काफी ज्यादा कमजोर नजर आई। जब अमेरिका के साथ मैच था, वहां पर मैच Pakistan की टीम जीत सकती थी क्योंकि साल 2009 में ये टीम चैंपियन बनी थी, अच्छी फॉर्म में टीम नजर आ रही थी। साल 2022 में ये टीम फाइनल तक भी पहुंची थी। तो कहीं ना कहीं लूप होल्स कई सारे रहे हैं, कप्तानी बदली और खबरें ये भी आ रही थी कि मतभेद वहां पर नजर आ रहा है Pakistan की टीम में और उसका पूरा असर जो है वो ग्राउंड पर भी देखने को मिला। हमने देखा कि आजम खान को बाबर आजम अपनी टीम में शामिल करते, जो कि बिल्कुल भी फिट नहीं बैठ रहे थे, वो उन्हें शामिल किया गया। दो बार गोल्डन डक पर आउट हुए। तमाम सारी चीजें यहाँ पर थी कि किस तरीके से फैसले लिए गए, किस तरीके से इंप्लीमेंट्स किए गए, तमाम सारी यहाँ पर चीजें रही है Pakistan की, जो कि सबसे बड़ा लूप होल्स रहा है और सबसे बड़ी कमजोरी रही है। अब देखिए, साल 2026 में T20 World Cup खेला जाएगा। भारत और sri lanka मेजबान है टीमें और यहां से Pakistan को बड़ा झटका लगा है। जैसे ही Super-8 के लिए Pakistan की टीम जो है वो डिस्क्वालीफाई हो जाती है, वैसे ही उसकी राह जो है वो मुश्किलें हो गई है 2026 के लिए भी, जहां पर सबसे पहले उसे क्वालिफायर खेलना पड़ेगा वहां पर पहुंचने के लिए। और यहां पर जो सात टीमें हैं वो डायरेक्ट जो है वो क्वालिफाई कर चुकी है साल 2026 वर्ल्ड कप खेलने के लिए। दो टीमें भारत और sri lanka, ये तो मेजबान टीम है तो ये क्वालिफाई कर ही चुकी है। अगर बात करें यहाँ पर बाकी टीमों की, तो australia, इसके अलावा south africa, west indies, afghanistan और अमेरिका की टीम भी इस लिस्ट में शामिल हो गई है। यानी कि Pakistan को बड़ा झटका लगा है। Pakistan 2026 अगर उसे वर्ल्ड कप खेलना है तो पहले उसे क्वालिफायर खेलना पड़ेगा और वहां पर मैच को जीतना पड़ेगा। Pakistan लगातार इसलिए भी ट्रोल हो रही है क्योंकि उनके खराब गेंदबाजी नहीं थी, लेकिन बल्लेबाजी सबसे बड़ी खराबी रही है। साथ ही साथ डिसीजन मेकिंग जो रहा है वो बिल्कुल भी खराब रहा है। हमने देखा है कि टॉप ऑर्डर के जितने भी बैट्समैन रहे हैं, चाहे वो बाबर आजम हो, रिजवान हो, इफ्तिकार हो या फिर फखर जमा हो, सभी एक के बाद एक के बाद आउट हो गए और आउट होने के बाद मिडिल ऑर्डर जो है वो आपको कोलैप्स होता नजर आया, वहां पर भी अच्छी बल्लेबाजी नहीं हुई। अब देखिए, टीम india की बात करें, जो मैच हुआ था Pakistan का, वहां पर 119 यानी कि 119 रन भारतीय टीम बना सकी थी, यानी कि 120 का टारगेट था जिसे Pakistan की टीम जो है वो चेज नहीं कर पाई थी और वहीं से आपकी कमियां निकलनी शुरू हो जाती है। पहला मैच अमेरिका के साथ खेला आपने, जहां पर डेब्यू टीम थी, डेब्यू कर रही थी, ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं था उन्हें बड़ी टीम के साथ, वहां पर मैच को हारना अपने आप में एक धब्बा लग जाता है। Pakistan की टीम के साथ भी वही कुछ देखने को मिला। अब देखिए, हार के बाद ट्रोल होना बिल्कुल लाजमी है क्योंकि जिस तरीके से आपकी बल्लेबाजी, आपकी गेंदबाजी, आपकी फील्डिंग हुई है, निराशा जो है वो हाथ लगी है तो ट्रोल का सामना तो आपको करना ही पड़ेगा। इसके अलावा कनाडा के साथ अगला मैच खेला जाना है Pakistan का, जो कि औपचारिक ही है। और इसके बाद बोरिया बस्तर पैक करके वो Pakistan अपनी टीम चली जाएगी। लेकिन उसके बाद भी तमाम जो सवाल है वो कटघरे में आ जाते हैं कि आपको क्वालिफायर खेला खेलना पड़ेगा 2026 T20World Cup के लिए। भारत में ये T20 World Cup का आयोजन किया जाएगा और sri lanka भी मेजबान टीम रहेगी। दो देशों में ये मैच खेला जाएगा और वहां पर Pakistan को अगर आना है तो क्वालिफायर जीतना पड़ेगा। इसके अलावा तमाम सारे लूप होल्स रहे Pakistan की टीम के। आपके हिसाब से आपको क्या लगता है कि क्या यहाँ पर Pakistan की टीम में अभी भी खटपट है? क्या बाबर आजम की कप्तानी में फिर से सवाल उठेंगे? क्या बाबर आजम को कप्तानी से हटा दिया जाएगा? तमाम सारे सवाल है, क्योंकि हमने साल 2023 वर्ल्ड कप देखा था, वनडे वर्ल्ड कप, Pakistan जैसे ही डिस्क्वालीफाई हुई वहां पर बाबर आजम की कप्तानी छीन ली गई, शाहीन शाह अफरीदी को कप्तान बनाया गया, उसके बाद उनसे भी कप्तानी छीन ली गई। अब देखिए, Pakistan में कप्तानी जाना और कप्तानी किसी और को मिलना बड़ी बात नहीं है। बाबर आजम अब ये मैच को नहीं जीता पाए, डिस्क्वालीफाई टीम हो गई है, लेकिन अब देखिए खामियाजा तो भुगतना पड़ेगा। तो आपके हिसाब से आपको क्या लगता है कि Pakistan के क्या लूप होल्स रहे, क्या कमजोरियां रही? कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक शेयर भी कर दीजिए। इसके अलावा अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पर ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो जरूर कर लें ताकि भी खबर मिस ना होने पाए।